तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है उन्हों और हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको HDFC bank से loan against property लेना है उनके पास एक 10 लाग रुपए की residential property है तो उसके against पर HDFC bank से हमको maximum कितना जो है loan मिल सकता है और उस loan को जो है उनको use करना है person lead के लिए इस पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जुरू आल पर कर दीजिएगा तो सबसे बहले में बात करते हैं इसके benefit की तो लोन अगेंश property में देखिए आपको यहाँ पर हैस्टुमाइज repayment option आपको देखने को मिल जाएगा easy documentation लगते हैं आपकी लोन आप business need के लिए marriage, medical expenses या कोई भी other person lead के लिए आप use करना चाहते हो उसके लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो easy and self free documentation लगते हैं simple repayment option आपको देखने को मिल जाता है जो है आप पर SDFC की किसी भी ब्रांच से जो आप जो है परसं तक rate of interest जाता है कितने जो है processing charges लगते हैं तो maximum एक person loan amount का जो है processing charges लगेंगे जो की minimum 75-100 रुपए से starting हो जाती processing fees की इसके अलावा आप हम देख लेते कितना जो है आप लोन मिलता है तो अगर आपके पास कोई भी residential property है तो उसके against पर जो है SBI bank से maximum आपको up to 65% loan मिल जाएगा मतलब आप जो भी property जैसे जो सब्सक्राबर ने पूछा था उनके पास 10 लाग रुपए की residential property है तो उसके against पर bank आपको 65% मतलब 6,50,000 रुपए तक का जो है loan आपको मिल सकता है अब यह जरूरी नहीं होता आपको 65% पर मिले 65% पर जाता है मतलब maximum इतना ही मिलेगा इससे कम भी जा सकता है वो डिपेंड करेगा आपकी property की location पे और आप job कैसी करते हो आपका credit score कैसा है उसके हिसाब से depend करता है कि आपको SDFC bank से loan अगेंस property पे कितना LTV ratio मिलेगा अगर आपके पास कोई commercial property है as loan against rental receivable तो इसके लिए जो है आपको 50% लगता है मतलब 10 लाग की अगर आपके पास कोई commercial property है तो उसके अगेंस पर आपको जो है उसका 50% मतलब 5 लाग रुपर तक का बैंक की तरफ से अब जो application जो process है यह एक वीक से लेकि 25 डेस के अंदर जो है आपका लोन जो है वो आपके account में transfer हो जाता है तो आपको इतना जो है दिन देने पड़ते हैं कम से कम साथ दिन मैक्सम जो 25 डेस तक आपका जो लोन application form है वो process हो जाता है इसमें आपके देखिए इसमें आपके देखिए इसमें और न प्रोफेशनल दो क्रोफेशनल में आती है प्रोफेशनल में आपके डॉक्टर, लॉयर, चार्टर, एकाउंटर, आर्किट, इंजीनियर, कम्पनी सेक अपने जो लोन अगरेश्ट पॉपेटि आप ले रहा हो उसमें आपको applicant करा देते हो तो आपके जो लोन eligibility वो बढ़ जाती है कि अगर आपकी 25 डायट कराते हो उसकी भी 25 डायट कराते हो उसकी भी 25 डायट कराते हो उसके अलावा अगर आपको फीमेल को ओनर जो है as co applicant बना पर भी जो है लोन मिल जाता है अगर आपको फीमेल को applicant जो है रखते हो और वो एक salary होनी चाहिए तो उसको low interest rate पर जो है लोन मिल जाता है तो अगर आपके देखिए मंत्री salary 20 रुपय है और अगर आप मैक्सम 15 सालों लिए loan against property लेना चाहते है और आपको 9.5 के rate of interest पर अगर इसकी 9.5 के rate of interest पर 15 सालों की 8,000 रुपय की M.I. आपकी बनेगी तो इस तरीके से आप यहां से अपना जो है आप पर देख सकतो मंत्री income डालके कि आप कितना loan against property ले सकतो आप जो सब्सक्राबर ने पूचा था कि उनको 10 लाग रुपय की उनकी property है तो उसके अगर मैक्सम HD अगर आपको आराम से loan against property यहां पर मिल जाता है अगर आपका account यहां पर नहीं होता तो उस case में थोड़ा सा salary जो है आपकी ज्यादा होनी चीए तब आपको loan यहां पर मिलता है document देख लेते हैं क्या क्या लगते हैं तो दो salary होंगे उनके लिए देखे एक address roof और एक ID प्रूफ देना पड़ता है आपको देना पड़ता है और जो भी आप property गिरवी रहा हो उस property के पूरे document आपको जो है बैंक में देने पड़ते हैं वहीं जो है आप एक ID प्रूफ है का address प्रूफ हो गया लेटे 6 मन्त का जो है आपको bank account statement हो गया इसके अलावा जो है आपको जो business वगरा करते हो तो उस business की details आपको यहाँ पर देनी पड़ेंगी तो यह कुछ document लगते हैं SDFC bank से loan against property loan लेने के लिए अब यहाँ पर हम देखने वाले हैं जो सब्सक्राइब हम से 10 लाग का अगर उनके पास property है तो उनको 6,50,000 रुपय का loan जो है मिल जाए गया यहां से तो यहाँ पर देखे हम 6,50,000 का हमने amount डाल दिया अभी जबर नहीं आपको 6,50,000 मिले इन्हों 5,50 पर उफर किया जा रहा है और मैक्सम आप लोने के इस प्रॉपरटी 15 सालों के लिए सकते हूं तो अगर आप 6,50,000 के लिए सकते हूं तो अगर आपके जितनी भी इंकम है इंकम के साब से आप आप अपनी मंथली इंकम का 50% तक EMI के तोर पर दे सकते हो कि अगर आपकी जैसे इंकम 20,000 रुपय तो आप आराम से 8-9,000 रुपय EMI दे सकते हो तो आप अगर आप 6,50,000 का लोन मिलता है आपको 10 सालों के लिए तो आप आराम से 20,000 पर इतनी EMI दे सकते हो अगर आपको कम EMI दे नहीं फिर आपको लोन टेन्योर बढ़ाना पड़ेगा अगर आप 15 स 287 हो जाएगी उसकेस में लेकिन टोटाल इंटेस्ट आपका बढ़ जाता है तो इस तरीके से आप अपने लोन अगेंस प्रॉपर्टी जितना भी आपको लोन माउट मिले जो रेट आपको मिले और यहां से अपना मंतली माई टोटाल इंटेस्ट करके देख सकते हो तो इस से 10.45 सेंटर बैंक ओफ इंडिया 9.75 फेडरल बैंक 12.60 गोजेश हाउजिंग फाइनस 9.75 HDFC बैंक 9.50 से स्टार्टिंग होती है यूको बैंक में 10.85 यूनियन बैंक ओफ इंडिया में 10.45 तो यह कुछ अधर बैंक और कुछ हाउजिंग फाइनस कंपनी रही जिसमें क्या रेट ओफ इंटर्स चला वह आप चेक आउट कर सकते हो लोन अगैस्ट प्रॉपर्टी इसके लाब अगर आपको लोन के आपको लोन मिल जाएगा परसलोन का लोन टूविल लोन एजुकेशलों से विक आउट अब यहां पर जैसे हम जानने वाले एजजिए वैंक के वारे में तो उसके देखिए आपको लिंक बिल जाएगा यहां से देखिए लोन अगैस्ट प्रॉपर्टी का भी डिरेक्ट आप जो अपनी लिस बेटे चेक आउट कर सकते हूँ डिरेक्ट आपको ऑनलान अप्लाई करने का भी लिंक मिल जाएगा इसकी फीचर बेनिफिट आप डिटेल से चेक आउट कर सकते हूँ और अगर कोई एजिए बैंक करता है उसका भी लिंक आप इस वबसाइट पर देख सकतो त तो आज के शूड़ों में बस अतना ही तो मिलते नेक्स शूड़ों में तब तक के लिए धन्यवाद